हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में हमारे पास आ चुका है Infinix Zero 30, जो कि दिखने में एक बहुत ही खूबसूरत स्मार्टफोन है। लगभग 20,000 की प्राइसिंग में Curved AMOLED डिस्प्ले के साथ साथ आपको ये वीगन लेदर बैक भी दे देता है। आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं इस फोन के 40 से ज्यादा अमेजिंग features के बारे में। तो अगर आप इस फोन में इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अच्छा लगा। चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहली खासियत मैं इस फोन की आपको बताता हूं, वो है 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। ये फोन अगर आप यूज करते हैं बहुत ही ज्यादा स्मूथ आपको फील होता है। सेटिंग्स में अगर आप डिस्प्ले में जाएंगे तो यहाँ पर आपको स्क्रीन रिफ्रेश रेट का ऑप्शन मिलेगा। बाय डिफॉल्ट अगर आप इसको ऑटो के ऊपर रखते हैं तो ये हमेशा 144 के ऊपर नहीं रहता। मैं बोलूंगा कि आप जरूर से इसको 144 के ऊपर सेलेक्ट कर लीजिए। ये फोन आपको बहुत ज्यादा स्मूथ फील होगा। अभी जो इन्फिनिक्स का यूआई है वो भी काफी ज्यादा इंप्रूव्ड और काफी ज्यादा अच्छा है, तो ओवरऑल आपका यूआई का एक्सपीरियंस भी बेटर हो जाएगा। एक और बहुत ही अमेजिंग फीचर जो इस फोन में आपको मिलता है वो है सुपर लाइव वॉलपेपर्स का। अगर मैं इस फोन को लॉक करता हूं तो इस तरीके का एक बहुत ही सुंदर एनिमेशन आपको मिलता है। अगर मैं वापस से इसको अनलॉक करूंगा तो अगेन आपको ऐसा एक एनिमेशन दिखेगा। ऐसे कुछ और भी एनिमेशंस आपको दिए गए हैं। अगर आप होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग टैप करके वॉलपेपर्स में जाएंगे, यहाँ पर ये पहला ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है और ये जो पहले तीन हैं ये डिफरेंट कलर्स में आपको सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। वैसे अगर आप ये लाइव वॉलपेपर यूज करेंगे तो ये वाला एओडी आपका बाय डिफॉल्ट सेटअप हो ही जाएगा, लेकिन इस फोन में और भी बहुत अच्छे एओडीज भी आपको दिए गए हैं। सेटिंग्स में पर्सनलाइजेशन के अंदर अगर आप जाएंगे, यहाँ पर आपको एओडीज का ऑप्शन मिल जाएगा। इसके अंदर डिफरेंट तरीके के क्लोक्स आपको दिए गए हैं। जब भी आप एओडी स्क्रीन के ऊपर आते हैं तो इस तरीके का एनिमेशन आपको मिलता है क्लोक में, जो कि अगेन बहुत अच्छा लगता है। उसके बिना अगर आप देखेंगे यहाँ पर कुछ आउटलाइन वाले क्लोक्स हैं, इन्फिनाइट वाले और डिजाइन आपको दिए गए हैं, और अगर आप चाहें तो आप अपनी फोटो भी एओडी के ऊपर इस तरीके से सेटअप कर सकते हैं। एक और चीज जो इस फोन में बहुत अच्छी आपको मिलेगी दोस्तों, इस फोन में आपको गूगल का डायलर नहीं दिया गया, इन्फिनिक्स का अपना डायलर है। तो अगर आप यहाँ पर सेटिंग्स में जाते हैं तो आपको ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर रिकॉर्डिंग के साथ कोई अनाउंसमेंट भी नहीं होता, तो इसको आप अच्छे से यूज कर सकते हैं। वैसे ये डायलर के अंदर एक और बहुत ही अच्छा फीचर मैं आपको बताता हूं। अगर आप एडवांस सेटिंग्स में जाएंगे, आप इस फोन में सिर्फ जेस्चर्स की मदद से कॉल को एक्सेप्ट या रिजेक्ट कर सकते हैं बिना इस फोन को टच किए। जैसे कि अभी अगर आप देखेंगे तो एक कॉल आ रहा है मुझे, और अगर मैं इस तरीके का जेस्चर फोन के सामने करूंगा तो कॉल ऑटोमेटिकली आंसर हो जाएगा। ऐसे ही अगर मैं ये जेस्चर फोन के सामने करता हूं तो कॉल को आप ऑटोमेटिकली रिजेक्ट भी कर सकते हैं। होम स्क्रीन को कस्टमाइज करने के लिए कुछ और अच्छे ऑप्शंस आपको बताता हूं। अगर आपके पास कोई भी फोल्डर है तो इसके पर लॉन्ग टैप करके आप इसको एनलार्ज कर सकते हैं। बेसिकली आपको कम जगह में ज्यादा ऐप्स रखने का मौका मिल जाता है, और यहां से आप डायरेक्टली किसी भी ऐप को यूज करना चाहते हैं उसके ऊपर टैप कीजिए, उसको आप ओपन कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप किसी भी फोल्डर को एनलार्ज कर सकते हैं। एक और बहुत ही अच्छा फीचर आपको बताता हूं। अगर आप होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग टैप करके सेटिंग्स में जाते हैं तो आपको desktop folder of frequently used apps का एक ऑप्शन मिलता है। बेसिकली जो भी आपके रिसेंटली यूज्ड ऐप्स हैं वो आपको एक फोल्डर के अंदर मिल जाएंगी। ये डायनेमिकली काम करता है दोस्तों, और एआई की मदद से ऑटोमेटिकली इसको अपडेट करता रहता है। बेसिकली जो भी एप्लीकेशन आप ज्यादा यूज करते हैं वो आपको इस फोल्डर में ऑटोमेटिकली देखने के लिए मिल जाएगा, तो इसको आप एनेबल कर सकते हैं। वैसे इस फोन में आपको थीम्ड आइकन्स एनेबल करने का ऑप्शन भी मिल जाता है। सेटिंग्स में स्पेशल फंक्शंस के अंदर अगर आप एक्सेसिबिलिटी के अंदर जाते हैं, यहाँ पर आपको थीम्ड आइकन्स का ऑप्शन दिया गया है। इसको अगर आप एनेबल करेंगे तो कुछ आइकन्स का अगर आप शेप देखेंगे या कलर देखेंगे तो वो इस तरीके का कुछ चेंज हो जाएगा। हालांकि अभी के लिए इस फोन में अगर आप देखेंगे तो ये सारे ऐप्स को सपोर्ट नहीं करता है, तो ये कुछ इस तरीके का दिखता है। लेकिन एक फीचर जो बहुत ही अच्छे से काम करता है इस फोन में वो है फ्लोटिंग विंडोज का। आप किसी भी ऐप को ओपन करके रिसेंट्स में जाइए, यहाँ पर ये ऑप्शन आपको मिलता है फ्लोटिंग विंडो में ओपन करने का, इसके ऊपर टैप कर दीजिए और आपका ऐप जो है वो इस तरीके से फ्लोटिंग विंडो में ओपन हो जाएगा। आप इसको रिसाइज कर सकते हैं या फिर अगर आप बिल्कुल कम साइज इसका कर देंगे तो इस तरीके से शॉर्टकट में भी प्लेस कर सकते हैं। और एक और चीज अच्छी लगी मुझे इस फोन में फ्लोटिंग विंडोज के लिए कि आप जेस्चर्स की मदद से भी इसको एनेबल कर सकते हैं। जिसकी कोई भी ऐप में अगर आप थ्री फिंगर से ऊपर की तरफ स्वाइप करते हैं तो एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली फ्लोटिंग विंडो में ओपन हो जाता है। या फिर आप ये वाला जेस्चर भी यूज कर सकते हैं ऐप को फ्लोटिंग विंडो में ओपन करने के लिए। जस्ट आपको ऐप को इस तरीके से जैसे रिसेंट्स में लेके जाते हैं वैसे ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है और किसी भी तरफ इस तरीके से ड्रॉप कर देना है। इस फोन में दोस्तों आपको एक स्मार्ट पैनल भी देखने के लिए मिल जाता है, जिसका सबसे अच्छा यूज आपको वीडियो ऐप्स के अंदर देखने के लिए मिलेगा। अगर आप कोई भी वीडियो प्ले कर रहे हैं और आप इस स्मार्ट पैनल को एनेबल करते हैं तो ये एक वीडियो असिस्टेंट में कन्वर्ट हो जाता है। यहां से आप म्यूजिक को भी कम या ज्यादा कर सकते हैं, लेकिन सबसे बढ़िया फायदा इसका जो है, इसकी मदद से आप वीडियोस को बैकग्राउंड में प्ले कर सकते हैं। नॉर्मली यूट्यूब प्रीमियम का जो फीचर होता है जो कि पेड होता है वो यहाँ पर आप फ्री में यूज कर सकते हैं। वैसे दोस्तों कर्व डिस्प्ले वाला फोन जब भी हम यूज करते हैं तो एज से बहुत बार हमारा मिस टच होता रहता है, उसके लिए भी इन्फिनिक्स ने एक अच्छा फीचर दिया है। सेटिंग्स में अगर आप डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में जाएंगे, यहाँ पर आपको एज मिस टच प्रिवेंशन का फीचर मिल जाएगा। बाय डिफॉल्ट ये इंटेलिजेंट के ऊपर सिलेक्टेड है जो कि इतना एरिया आपका प्रिवेंट करता है, लेकिन आप इसको स्ट्रॉन्ग के ऊपर सेलेक्ट कर सकते हैं अगर आप ज्यादा एरिया भी प्रिवेंट करना चाहते हैं। इस फोन का एक इंटेलिजेंट और स्मार्ट फीचर मैं आपको बताता हूं। अगर आपको किसी भी स्क्रीन से या किसी भी इमेज से कोई टेक्स्ट एक्सट्रैक्ट करना है, उसका भी आपको इस फोन में एक ईजी ऑप्शन दिया गया है। आपको बस दो फिंगर से इस तरीके से टैप करके रखना है और आपका फोन जो है पूरा स्कैन करेगा और आपको पूरा का पूरा टेक्स्ट जो है वो एक्सपोर्ट करके दे देगा। आप इसको फुल टेक्स्ट मोड में भी सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर अगर आपको इसमें से कुछ कॉपी पेस्ट करना है वो भी आप यहाँ पर आसानी से कर सकते हैं। और एक और बहुत स्मार्ट फीचर इस फोन में आपको दिया गया है। सेटिंग्स में अगर आप सिम एंड नेटवर्क कनेक्शन में जाएंगे तो इंटेलिजेंट नेटवर्क ऑप्टिमाइजेशन के अंदर आपको स्मार्ट डुअल चैनल का ऑप्शन मिल जाता है। इसको अगर आप इनेबल करते हैं दोस्तों तो आप वाईफाई और मोबाइल डाटा दोनों को एक साथ यूज कर सकते हैं ताकि आपकी दोनों चीजें यूज भी हों और आपको बेहतर कनेक्टिविटी भी मिल जाए। सेटिंग्स में अगर आप नीचे स्क्रॉल करके यहाँ पर स्पेशल फंक्शन के अंदर जाते हैं, यहाँ पर कुछ और अच्छे features आपको दिए गए हैं, जैसे कि सोशल टर्बो का फीचर आपको मिल जाता है। ये स्पेशली व्हाट्सएप में काम करता है। अगर व्हाट्सएप के अंदर आप वॉइस चेंज करना चाहते हैं अपना, या फिर वीडियो कॉल के अंदर अगर आप अपना कोई इमोजी एज ए फेस दिखाना चाहते हैं वो आप यहाँ से चूज कर सकते हैं।
आप वीडियो रीटचिंग मतलब वीडियो ब्यूटी मोड वीडियो को उसमें एनेबल कर सकते हैं, पीक मोड, स्टिकर मेकर, काफी सारे ऑप्शंस आपको व्हाट्सएप के लिए दिए गए हैं। यहाँ पर ही आपको एक्स क्लोन का ऑप्शन भी मिल जाएगा जो कि डुअल ऐप्स का ऑप्शन है। अगर आपको एक ही ऐप के दो अकाउंट्स अपने फोन में यूज करने हैं वो आप इसकी मदद से कर पाएंगे। अभी के लिए इसमें सिर्फ सोशल मीडिया ऐप्स का सपोर्ट मिलता है, तो व्हाट्सएप के लिए जो मैंने इंस्टॉल किया है उसमें आप यूज कर सकते हैं। यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक्शन एंड जेस्टर्स के अंदर कुछ और अच्छे जेस्टर्स भी मिल जाते हैं, जैसे कि क्विक स्टार्ट के कुछ जेस्टर्स हैं। जब आपका फोन लॉक्ड है तब फोन के ऊपर कुछ ड्रॉ करके आप डायरेक्टली कोई एक्शन परफॉर्म कर सकते हैं या फिर कोई ऐप ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर काफी सारे ऑप्शंस हैं जिनमें से आप एनेबल कर सकते हैं। ऐसे ही आपको म्यूजिक जेस्टर्स का भी एक ऑप्शन दिया गया है। अगेन जब आपका फोन लॉक्ड है तब स्क्रीन के ऊपर कुछ ड्रॉ करके आप डायरेक्टली म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं। इस तरीके से आप प्ले पोज कर सकते हैं, नेक्स्ट सॉन्ग या प्रीवियस सॉन्ग भी कर सकते हैं। प्राइवेसी रिलेटेड भी बहुत अच्छे features इस फोन में दिए गए हैं। सेटिंग्स में प्राइवेसी के अंदर अगर आप प्राइवेसी प्रोटेक्शन में जाएंगे तो आपको ऐप लॉक का सपोर्ट मिल जाता है। इसको बस आपको सेटअप कर देना है। उसके बाद जो भी एप्लीकेशन को आप यहां से लॉक कर देंगे उस एप्लीकेशन को ओपन करने के लिए आपको पासवर्ड या फिंगरप्रिंट सेंसर को यूज करना होगा। ऐसे ही आपके पास यहाँ पर एक्स हाइड का ऑप्शन है। अगेन इसको अगर आप सेटअप कर देंगे तो इसके अंदर आप किसी भी चीज को हाइड करके प्रोटेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि कोई picture, videos, apps, recordings, documents, किसी भी तरीके का फाइल है उसको आप हाइड इसकी मदद से कर पाएंगे। यहाँ पर एक फीचर आपको सिक्योर कीबोर्ड का मिल जाता है। अगर आप किसी के पास हैं, आप चाहते हैं कि जो भी आप टाइप कर रहे हैं वो पास वाले इंसान को पता नहीं चले, तो ये जो न्यूमेरिक कीपैड होता है इसको आप रैंडमाइज कर सकते हैं, स्क्रैम्बल कर सकते हैं, तो पता नहीं चलेगा कि आप क्या टाइप कर रहे हैं। ऐसे ही जो स्टैंडर्ड कीबोर्ड होता है उसमें भी आप एंटी पीप मोड एनेबल कर सकते हैं जो कि डार्क है और अगेन पता नहीं चलता कि आपने क्या टाइप किया। यहाँ पर आपको पीक प्रूफ का फीचर भी मिल जाता है। अगर अगेन आपके पास में कोई है तो इसको बस आप एनेबल कर दीजिए। आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि कितना स्क्रीन आपको हाइड करना है, आप उसको पूरा ब्लैकआउट भी कर सकते हैं और जितना स्क्रीन आपको देखना है बस उतना ही आप एनेबल रख सकते हैं। प्राइवेसी रिलेटेड एक और फीचर जो मुझे अच्छा लगता है, प्राइवेसी एनालिसिस में अगर आप मोर के अंदर जाते हैं तो आपको सिक्योर कार्ड का फीचर दिया गया है। अगर आप चाहते हैं कि कोई ऐप जो है वो आपके कॉन्टैक्ट्स, कॉल लॉग्स ये सब परमिशंस नहीं यूज कर पाए, लेकिन आपको उसको परमिशन देना ही पड़ेगा, तो आप अपना एक सिक्योर कार्ड क्रिएट कर सकते हैं। वो एक ब्लैंक कार्ड होगा, इवन if आप उसका परमिशन किसी ऐप को दे देंगे उसको जीरो कॉन्टैक्ट्स दिखेंगे, जीरो कॉल लॉग्स दिखेंगे, तो वो कोई भी डाटा आपका यूज नहीं कर पाएगा। एक और अच्छा ऑप्शन आपको सेटिंग्स में पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के अंदर अगर आप जाएंगे तो आपको मोबाइल एंटी थेफ्ट का भी दिया गया है। आप फोन को चोरी होने से बचा सकते हैं। बेसिकली यहाँ पर तीन ऑप्शंस हैं, जैसे अनलॉक कैप्चर, अगर कोई भी इंसान आपके फोन पर दो बार गलत पासवर्ड एंटर कर देता है तो उसका ऑटोमेटिकली फोन एक फोटो कैप्चर कर देगा, या फिर आप थेफ्ट अलर्ट एनेबल कर सकते हैं। बेसिकली फोन को जब भी कोई चार्जिंग से उतारेगा या फिर ईयरफोन्स उतारेगा फोन पे से, तब एक अलार्म बजेगा फोन के ऊपर, या फिर आप फाइंड माई डिवाइस भी इसमें यूज कर सकते हैं। सेटिंग्स में साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर आपको डीटीएस साउंड का भी एक ऑप्शन दिया गया है, जिसके अंदर आप अपना ऑडियो को कस्टमाइज कर सकते हैं। आपके पास कुछ प्रीसेट्स हैं या फिर अगर आपको इक्वलाइजर यूज करना है तो उसका ऑप्शन भी दिया गया है। सेटिंग्स में अगर आप पावर मैराथन के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर बैटरी सेटिंग्स के अंदर एक और एआई या स्मार्ट वाला फीचर आपको दिया गया है, जो कि है एआई स्मार्ट चार्ज।
इसको अगर आप एनेबल करते हैं तो फोन जो है वो सीख लेता है कि आप कैसे फोन को चार्ज करते हैं। अगर आप रात के टाइम फोन को ज्यादा चार्ज करते हैं तो फोन जो है वो स्लोली चार्ज होता है, पूरी रात में आपको सुबह को फुल चार्ज मिलेगा ताकि फोन की बैटरी ज्यादा अच्छा परफॉर्म करे। और दोस्तों एक ऐसा फीचर जो मैंने किसी दूसरे फोन में नहीं देखा वो है फोर एक्स ट्रांसलेट का। आप इस फोन में लैंग्वेज ट्रांसलेट कर सकते हैं बहुत आसानी से और इसके बहुत सारे ऑप्शंस आपको दिए गए हैं जिसके आप सेलेक्टिव ट्रांसलेशन कर सकते हैं या फिर सोशल ट्रांसलेशन आप यूज कर सकते हैं जब आप किसी के साथ चैट कर रहे हैं, या फिर आपके पास फेस टू फेस ट्रांसलेशन का भी ऑप्शन है, जब आप किसी से बात कर रहे हैं तो आप अपनी आवाज को रिकॉर्ड करके ट्रांसलेट कर सकते हैं या फिर आप इमेज में भी लैंग्वेज को ट्रांसलेट कर सकते हैं। सेटिंग्स में स्पेशल फंक्शन के अंदर आपको मेम फ्यूजन का फीचर भी दिया गया है जो कि वर्चुअल रैम का ऑप्शन है। बाय डिफॉल्ट मेरे पास इस फोन का बारह जीबी रैम वेरिएंट है और इसमें आपको छह जीबी रैम को ऑलरेडी एक्सपैंड करके दिया गया है। मैक्सिमम आप इस फोन में नाइन जीबी तक रैम को एक्सपैंड कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको एक वीडियो असिस्टेंट का ऑप्शन भी दिया गया है जिससे आपका वीडियो व्यूइंग का एक्सपीरियंस बेटर हो जाता है। सारे वीडियो एप्लीकेशंस के अंदर इसका सपोर्ट आपको मिल जाएगा। वैसे इन्फिनिक्स का एक ऐसा फीचर जो आपको हर फोन में देखने के लिए मिलता है, इस फोन में भी आपको 360 डिग्री फ्लैश का ऑप्शन मिल जाता है, मतलब कि इस फोन में भी आपको फ्रंट में भी एक फ्लैश दिया गया है। वाईफाई टेथरिंग का सपोर्ट भी आपको मिल जाता है, मतलब कि जब आपका वाईफाई ऑन है, अगर आप हॉटस्पॉट को ऑन करते हैं तब आपका वाईफाई बंद नहीं होता, बल्कि इस हॉटस्पॉट की मदद से आप अपने वाईफाई को आगे शेयर कर सकते हैं दूसरे डिवाइसेस के ऊपर। और एक और अच्छा फीचर जो यहाँ पर आपको मिलेगा दोस्तों वो है पीसी कनेक्शन का। आप इस फोन को पीसी के साथ कनेक्ट करके फोन की सारी चीजें पीसी से कंट्रोल कर सकते हैं। इवन फाइल्स आप डायरेक्टली शेयर कर पाएंगे, या फिर इवन अगर आपको ऐप्स यूज करनी है पीसी के ऊपर, जैसे कि व्हाट्सएप यूज करना है या फिर कॉल्स डायरेक्टली पीसी से लेनी है, एसएमएस का रिप्लाई देना है, वो सब चीजें आप पीसी के ऊपर से कर सकते हैं। और अगर आप गेमिंग करते हैं दोस्तों तो इस फोन में आपको गेमिंग असिस्टेंट भी मिल जाता है। किसी भी गेम को ओपन करेंगे तो इस तरीके से स्मार्ट पैनल की तरह आपको इसको ओपन करना है। आप यहाँ से परफॉर्मेंस मोड को एनेबल कर सकते हैं। यहाँ पर और भी काफी सारे ऑप्शन हैं जैसे कि आप वॉइस चेंजर यूज कर सकते हैं या फिर मैजिक बटन्स का ऑप्शन आपको दिया गया है अगर आपको वॉल्यूम कीज की मदद से कोई एक्शन परफॉर्म करना है गेम्स के अंदर। चलिए दोस्तों कैमरा के भी कुछ इंटरेस्टिंग features आपको बता देता हूं। सबसे पहले तो आपको बता दूं कि इस फोन में आपको वीडियो पोर्ट्रेट मोड का सपोर्ट दिया गया है। वीडियो के अंदर अगर आप ये एफ वाले आइकन के ऊपर टैप करेंगे तो आप वीडियोस के अंदर बैकग्राउंड में बुके इफेक्ट को ऐड कर सकते हैं। वीडियो रिकॉर्डिंग के अंदर आपको बहुत अच्छे इफेक्ट्स भी दिए गए हैं। अगर आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको डिफरेंट तरीके के स्किन टोन सेलेक्ट करने के ऑप्शंस मिल जाएंगे, या फिर अगर आप इस ऑप्शन को टैप करते हैं तो यहाँ से आप लट्स को अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारे इफेक्ट्स हैं जिसके रेन ड्रॉप्स या फिर स्नोफॉल वाला इफेक्ट आप ऐड कर सकते हैं। फिल्म मोड के अंदर अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर बहुत अच्छे क्रिएटिव मोड्स आपको मिल जाते हैं। कोई भी मोड आप सेलेक्ट कीजिए, उसके अंदर आप अपनी वीडियोस के छोटे-छोटे पार्ट्स शूट कीजिए, फोन ऑटोमेटिकली एडिट करके आपको कुछ इस तरीके का वीडियो बना के दे देगा। मोर मोड्स के अंदर अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको डुअल व्यू वीडियो मोड का ऑप्शन भी मिल जाता है, जिसकी मदद से आप फ्रंट कैमरा और रियर कैमरा दोनों को एक साथ कैप्चर कर सकते हैं। मोर के अंदर ही आपको स्लो मोशन वीडियोस का भी सपोर्ट दिया गया है। Both rear and front camera से आप इस फोन में स्लो मोशन कैप्चर कर सकते हैं। रियर कैमरा की अगर मैं बात करूं तो मैक्सिमम आपको 240 फोर्टी का सपोर्ट दिया गया है। एक और बहुत अच्छा मोड जो इन्फिनिक्स के फोन्स में कैमरा के अंदर आपको मिलता है वो है स्काई शॉप का मोड। आप इस फोन में अगर बाहर का कोई फोटो कैप्चर करते हैं तो स्काई को रिप्लेस कर सकते हैं। बहुत सारे अच्छे ऑप्शंस हैं और मैंने पहले भी दूसरे फोन्स में यूज किया है, बहुत अच्छे से काम भी करता है। उसी के साथ दोस्तों और भी काफी सारे अच्छे कैमरा मोड्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, जैसे कि सुपर नाइट का कैमरा मोड है, उसी के साथ pro mode, panorama mode, documents mode, काफी सारे डिफरेंट मोड्स हैं जो कि आप यहाँ पर यूज कर पाएंगे। चलिए दोस्तों अभी के लिए इस वीडियो में यही था। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अच्छा लगा। चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना चाहते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।